और नाइट के समय किस तरीके से लाइट से जगमग हो रहा है ये पथ, काफ़ी खूबसूरत और सुनहरा सा दृश्य आ रहा है। चार्जिंग स्टेशन यहाँ पर देखिए लिखा है इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन। तो इस तरीके के चार्जर पॉइंट आपको देखने को मिलेंगे। 8 घंटे से ऊपर अगर बाइक यहाँ पर खड़ी करेंगे तो यहाँ पर उसके लिए अलग अलग सा चार्ज यहाँ पर लगाया गया है और मंथली पास भी बनाया गया है। इधर देखिए 1000, 1500, 2000 हाईवे का रास्ता पूरा का पूरा दिया गया है। और ब्रिज के नीचे किस तरीके से ग्रीनरी देखने को मिल रही है, इस तरीके का नज़ारा हमको अयोध्या में देखने को मिल रहा है। जय सिया राम दोस्तों, आज आप सबको हम नाइट में बदलती अयोध्या का आकार दिखाएंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं धर्मपथ से। धर्मपथ पर एक और बार स्वागत है। नाइट के समय जो भव्यता और सुंदरता यहाँ की निखर कर आती है वो दोस्तों तारीफ़ के काबिल है। जी हाँ दोस्तों, 40 सूर्य स्तंभों से किस तरीके से जगमग होता है ये पथ, और उसी के साथ साथ यहाँ पर लता मंगेशकर चौक चौराहा, और ये जो तीन हिस्सों में ये जो लाइटें डिवाइड हुई हैं, इसका नज़ारा अलग से बनकर आता है, क्रिएट होता है। इधर देखिए जगह जगह पर पेड़ पौधे भी लगाए गए हैं। तो आज नाइट के समय अपनी अयोध्या का बदलता आकार, बदलती स्वरूप दिखाने के लिए हम इस समय मौजूद हैं अयोध्या धर्म पथ पर। जी हाँ दोस्तों, पेड़ पौधों की बात करें तो पेड़ पौधों को किस तरीके से सजाया गया है, यहाँ पर पूरा का पूरा दृश्य आपको देखने को मिल रहा होगा। और उसी के साथ साथ ये जो तीन हिस्सों में, एक हमारे राइट साइड, लेफ्ट साइड और बीच में तीन तरह के यहाँ पर स्ट्रीट लाइट लगाए गए हैं। काफ़ी खिलकर दृश्य आता है लाइटों से जब जगमग हो उठता है ये पथ। और उसी के साथ साथ स्ट्रीट फूड्स, आप लोग कमेंट करिएगा अगर फूड्स का ब्लॉग आप लोगों को चाहिए होगा कि कहाँ पर क्या हमको फूड अच्छे मिलेंगे खाने के लिए, तो मैं उसको भी दिखाऊंगा। और यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर नृत्य हो रहा है, सांस्कृतिक कार्यक्रम, वो आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर ऐसे अद्भुत चीज़ें हमारी अयोध्या में आप सबको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर सांस्कृतिक कार्यक्रम हो रहा है, इसी सांस्कृतिक धुनों से पूरी की पूरी अयोध्या नगरी इस समय राममय हो चुकी है। वो आप लोगों को फाइनली हमारे वीडियो के माध्यम से आज देखने को मिलेगा। और उसी के साथ यहाँ पर हर एक छोटे छोटे चौराहे पर सूर्य चक्र भी दर्शाया गया है। ये अभी मैं पहुँच चुका हूँ, धनुष का जो आकार दिया गया है, जहाँ पर सूर्यदेव भगवान बैठे हुए हैं, वहाँ पर लेके चलते हैं आप सबको।
यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों, ये बगल में रामघाट हाल्ट स्टेशन भी तैयार हो चुका है फाइनली। अभी यहाँ से भी आप डायरेक्टली अयोध्या में एंटर कर सकेंगे। अब ये बगल ये एंट्री पॉइंट भी दिया गया है। तो नई नई चीज़ें देखने को मिल रही हैं अयोध्या में। जिस तरीके से पलक झपकते ही हमारी अयोध्या का बदलाव हुआ है, काफ़ी कुछ नया हो चुका है, पूरा का पूरा अस्तित्व बदल चुका है अयोध्या का। और ये समय समय पर यहाँ पर इलेक्ट्रिक बस चारों तरफ यहाँ पर रनिंग के लिए तैयार हैं और दौड़ रही हैं। और ये अयोध्या धाम में आपका स्वागत है, उस गेट के नीचे से हम चल रहे हैं। प्रेजेंट टाइम आप सबको लेकर चलेंगे जो सूर्य चक्र यहाँ पर सूर्यदेव जी का वास हुआ है वहाँ पर लेके चलेंगे। और उसी के साथ साथ आप लोग पूरा का पूरा डिज़ाइन देख सकते हैं किस तरीके से मेंटेन किया गया है इस पथ को। नाइट के समय एक अलौकिक सा दृश्य देखने को मिलता है, काफ़ी अच्छा दृश्य आता है। ये पौधों पर किस तरीके से लाइटिंग झूमर लगाए गए हैं, पूरा का पूरा पेड़ जो है खिल कर आ रहा है। देखिए जो पेड़ पौधे हैं उन पर किस तरीके की सजावट देखने को मिल रही है। एक बहुत ही अच्छा दृश्य खिल कर आता है। ये सारे झूमरों को जो नए नए प्रकार के लाइटें हैं हमारी अयोध्या में लगाई गई हैं और जगह जगह पर सांस्कृतिक कार्यक्रम भी देखने को मिल रहा है। धर्मपथ का जो कार्य था वो कंप्लीट हो चुका है और फाइनली यहाँ पर पौधे भी लगाए गए हैं, पेड़ पौधे भी, ग्रीनरी को फॉलो भी किया जा रहा है, ऐसी बात नहीं है। बदलती अयोध्या के साथ साथ हर एक चीज़ों को ध्यान दिया जा रहा है यहाँ पर। और एक साइड का पूरा का पूरा पेंटिंग, ये इधर देखिए भाई साहब इलेक्ट्रिक बस किस तरीके से दौड़ लगा रही है और काफ़ी अच्छा भी रहता है इलेक्ट्रिक बस में, पूरा का पूरा मेट्रो फील आता है। और इधर देख सकते हैं ये पूरा का पूरा व्यू, सूर्यदेव जी का वास है सामने और नाइट के समय किस तरीके से लाइट से जगमग हो रहा है ये पथ, काफ़ी खूबसूरत और सुनहरा सा दृश्य आ रहा है। चलते देखते हैं पूरा का पूरा नज़ारा दोस्तों। और इधर देख सकते हैं यतो धर्मस्ततो जया का बोर्ड भी लगाया गया है और ये ब्रिज पर पहुंच चुके हैं। NH 27 ऊपर से आप लोग देख सकते हैं हाईवे का रास्ता पूरा का पूरा दिया गया है और ब्रिज के नीचे किस तरीके से ग्रीनरी देखने को मिल रही है। इस तरीके का नज़ारा हमको अयोध्या में देखने को मिल रहा है। अयोध्या के नाइट व्यू में सूर्यकुंड का जो दृश्य है वो किसी ने नहीं दिखाया होगा, लेकिन प्रेजेंट टाइम हम मौजूद हैं, इसको भी कवर अप कर रहे हैं Ayodhya Night view में। और काफ़ी अच्छा भव्य सुंदर सा दृश्य आता है। ये भव्य गेट आपको दिख रहा होगा सामने और उसी के साथ साथ जो यहाँ पर लाइटिंग लगाई गई है काफ़ी खिलकर उससे दृश्य आ रहा है। पूरा का पूरा देख सकते हैं, पेड़ों पर भी लाइट लगाया गया है, वो भी दिखाऊंगा आगे चल के मैं। और प्रेजेंट टाइम ये एंट्री गेट है, यहाँ से देख सकते हैं। पार्किंग के लिए यहाँ पर शेड्यूल भी बनाए गए हैं।
4 व्हीलर 2 व्हीलर दोनों अप टू 4 our 20 रुपया बाइक के लिए और 30 रुपया टैक्सी वगैरह और 40 कार के लिए। तो इस तरीके का यहाँ पर सिस्टम भी बनाया गया है। 8 घंटे से ऊपर अगर बाइक यहाँ पर खड़ी करेंगे तो यहाँ पर उसके लिए अलग अलग सा चार्ज यहाँ पर लगाया गया है। और मंथली पास भी बनाया गया है। इधर देखिए 1000, 1500, 2000। तो बाइक अगर मंथली यहाँ पर खड़ा करने के लिए 1000 और 1500। तो इस तरीके का यहाँ पर सीन देखने को मिल रहा है। और पूरा का पूरा जो लाइट से बनाया गया है, काफ़ी खूबसूरत सूर्यकुंड बनाकर तैयार किया गया है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और भी चीज़ें दिखाते हैं। सूर्यकुंड बनाया गया है, सूर्य चक्र पर सवार होकर ऊपर के हिस्से पर सूर्यदेव जी पधारे हुए हैं और काफ़ी कुछ देखने को मिल रहा है यहाँ पर। बहुत ही सुंदर सा बनाया गया है सूर्यकुंड। ये है सूर्यकुंड का नज़ारा। आगे चलते हैं, यहाँ की लाइटिंग दिखाते हैं आप सबको हम। जैसे पेट्रोल टंकी आपको जगह जगह पर देखने को मिलती है, तो अब इस तरीके का माहौल आपको देखेगा अयोध्या में। पूरा का पूरा चार्जिंग स्टेशन यहाँ पर देखिए लिखा है इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन। तो इस तरीके के चार्जर पॉइंट आपको देखने को मिलेंगे, जो कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बदलाव देखने को मिल रहा है। और बहुत ही अच्छी बात है कि जो फ्यूल को बचाने की जो प्रक्रिया में इस समय सरकार लगी हुई है, अच्छा डिसीजन है। और सामने देख सकते हैं पेड़ों को किस तरीके से सजाया गया है। ये पेड़ सूख गया था, इसकी डिज़ाइन हमको ऐसे देखने को मिल रहा है जैसे काफ़ी ज़्यादा सुंदर भव्य तरीके से सजाया गया है। ये देख सकते हैं पूरी की पूरी डिज़ाइन यहाँ पर पेड़ों पर किस तरीके से बनाई गई है। और उसी के साथ साथ जो लाइटें हैं पूरे के पूरे कॉर्नर एरिया में लगाए गए हैं। पूरा दृश्य आप लोग देख सकते हैं। यहाँ से आपको इसका नज़ारा आएगा, काफ़ी खिल कर आ रहा है। तो इस तरीके से पूरी की पूरी अयोध्या नगरी सज चुकी है नाइट के समय। अब ब्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब भी करिएगा दोस्तों। मिलते हैं एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए जय सिया राम।